नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे दिनांक 2 जुलाई 2022 का दिन मित्रों कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। सर्वप्रथम मित्रों बात करें पंचांग की, तो 2 जुलाई को शनिवार का वार है, साथ में आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की तृतीय तिथि है और अश्लेषा नक्षत्र है। और मित्रों सूर्य जो है वह मिथुन राशि में विराजमान रहेगा, तो वही दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह कर्क राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का अगले 24 घंटों में आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं और क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातों की जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो मित्रों हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वही वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिन्हें आजमाने में ना ही आपको कोई धन लगाना है, ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों इन उपायों को आजमा कर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों हमारे गुरुजी कहते हैं कि घिसने, काटने, तापने, पीटने से जिस प्रकार इन चार तरीकों से सोने का परीक्षण होता है, ठीक इसी प्रकार त्याग, शील, गुण एवं कर्मों से मनुष्य की परीक्षा होती है। मित्रों सोने और मनुष्य में कोई भी फर्क नहीं है, क्योंकि दोनों को ही मेहनत और संघर्ष से ही अधिक निखार आता है। तो गुरुजी का यह ज्ञान अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। मित्रों गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों बात करते हैं आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। मित्रों जीवन में मानसिक शांति बनी रहेगी, परंतु आत्मविश्वास में कमी हो सकती है। आत्मविश्वास में बिल्कुल भी कमी ना आने दे। जितना आत्मविश्वास आप बढ़ा कर रखेंगे, सफलता के मार्ग उतने ही खुलेंगे। नौकरी में कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। एक के बाद एक अनेक कठिनाइयां जीवन में आएगी और कार्य क्षेत्र में परिश्रम भी अधिक रहेगा।
तो वही मित्रों, क्रोध एवं आवेश के अतिरेक से आपको बचना है, क्योंकि क्रोध और आवेश से आज तक किसी का भला नहीं हुआ है। जीवन साथी को स्वास्थ्य से संबंधित विकार हो सकते हैं, तो उनके प्रति आपको थोड़ा सा सावधान रहने की सलाह दी जाती है। आपको मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा जिस सहयोग की आप अपेक्षा करते हैं, और वैचारिक मतभेद भी आपके हो सकते हैं। तो धन की स्थितियों में आपके मित्रों सुधार होगा, और जब सुधार होगा तो रुके हुए काम भी आगे बढ़ेंगे। मित्रों, आपको बता दें कि माता का सानिध्य आपको मिलेगा। लेखन नादि बौद्धिक कार्यों में आपकी व्यवस्था बढ़ सकती है, तो आय में भी आपके वृद्धि होने के 101% चांस बने हुए हैं। खर्च की स्थिति से आप परेशान रहेंगे, क्योंकि पैसा आ रहा है और उसी प्रकार खर्च भी हो रहा है। फिजूल खर्ची पर आपको पूरी तरह से नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। शैक्षिक एवं बौद्धिक कार्यों में कठिनाइयां आ सकती है, तो स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें और संचित धन में कमी आ सकती है। रहन सहन थोड़ा सा कष्टमय हो सकता है, तो कार्य क्षेत्र में आपके मित्रों कठिनाइयां भी आएगी। कार्य क्षेत्र में बहुत सी कठिनाइयों का सामना आपको करना पड़ सकता है। इस वजह से आप अपने आप को दुखी महसूस करेंगे, तनाव युक्त महसूस करेंगे। लेकिन मित्रों, ज़्यादा घबराने की बात नहीं है, क्योंकि समय जब बदलता है तो सब कुछ बदल जाता है। मानसिक कठिनाइयां बढ़ेगी आपकी और आपको तनाव भी हो सकता है, लेकिन परिवार के प्रति जो जिम्मेदारी आपने ली है उसे निभाना आपके लिए थोड़ा सा मित्रों आसान नहीं रहेगा। पारिवारिक समस्याएं बढ़ सकती है और समय जो है थोड़ा सा अव्यवस्थित रहेगा। नौकरी में अफसरों से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, तो पारिवारिक समस्याएं भी आपको परेशान कर सकती है। मित्रों, ऐसे में आपको सलाह दी जाती है थोड़ा सा आत्मसंयत रहे, धर्म कर्म में रुचि बढ़ाएं और शत्रुओं पर यदि आप विजय पाना चाहते हैं तो आपकी मेहनत ही आपको शत्रुओं पर विजय प्राप्त करा सकती है। केवल और केवल अपने कार्य पर ध्यान दें, क्योंकि मित्रों जब आप अपना कार्य करेंगे तो शत्रु आपको देखते रह जाएंगे। आपके कारोबार में सुधार होगा और विस्तार के लिए निवेश कर सकते हैं, यात्रा पर भी जा सकते हैं। वाणी में कठोरता का प्रभाव हो सकता है, थोड़ी सी लचीलापन लाए, थोड़ा सा सौम्य शब्दों का प्रयोग करें और आशा निराशा के मिश्रित भाव मन में बने रहेंगे। कभी आशा मिलेगी तो कभी निराशा मिलेगी। कुटुंब में किसी बुजुर्ग को हानि हो सकती है और परिवार की जिम्मेदारी भी बढ़ सकती है और रहन सहन जो है मित्रों थोड़ा सा कष्टमय भी हो सकता है। वहीं आपको बता दें कि मन में प्रसन्नता रहेगी।
आत्मविश्वास भरपूर रहेगा और धार्मिक संगीत में रुचि बढ़ सकती है। वहीं ध्यान रखिएगा मित्रों कि संतान के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। संतान के स्वास्थ्य के प्रति बिल्कुल भी लापरवाही ना बरतें, आत्मसंयत रहे और क्रोध से अतिरिक्त से बचें, क्योंकि क्रोध जो है, क्रोध मनुष्य का सबसे बड़ा दुश्मन रहता है, क्योंकि वह अंदर ही रहता है मित्रों। नौकरी में इच्छा विरुद्ध कार्य क्षेत्र में परिवर्तन हो सकता है और विवादों से आपको बचना है। बेकार के और फिजूल विवादों में आपको नहीं पड़ना है। कुछ पुराने मित्रों से आपकी भेंट हो सकती है जो आपको सुस्वादु खान पान में भी विशेष रुचि बढ़ाएंगे और जीवन में फिर से नयापन लेकर आएंगे। मित्रों, मानसिक शांति तो आपको प्राप्त होगी ही, लेकिन स्वभाव में चिड़चिड़ापन भी हो सकता है, तो जीवन साथी को स्वास्थ्य विकार भी हो सकते हैं। शैक्षणिक क्षेत्र में कार्यों के सुखद परिणाम आपको मिलने वाले हैं। आपको बता दें मित्रों कि मानसिक शांति रहेगी, लेकिन आत्मविश्वास भी आपका भरपूर रहेगा। कारोबार में एक के बाद एक कठिनाइयां आएगी। किसी मित्र के सहयोग से आप चाहें तो सहायता लेकर कारोबार में सुधार भी कर सकते हैं। और आपको इस बात का ध्यान रखना है, मन में उतार चढ़ाव बने रहेंगे, लेकिन यह उतार चढ़ाव केवल आपकी सोच के कारण है। अच्छी सोच रखेंगे तो उतार चढ़ाव इतने नहीं आएंगे। माता पिता का साथ आपको मिलेगा। नौकरी में बदलाव के योग बन रहे हैं और परिवार से दूर किसी दूसरे स्थान पर आप जा सकते हैं। वाणी में सौम्यता रहेगी मित्रों, सुख समृद्धि हो सकती है। पिता से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, जिससे पिता के द्वारा आपको डांट फटकार भी सुननी पड़ सकती है। किसी मित्र के सहयोग से कारोबार का विस्तार हो सकता है, यात्रा पर जाना हो सकता है, वाहन के रखरखाव पर खर्च बढ़ सकते हैं। अब आपको ध्यान रखना है, किसी अज्ञात भय से आप परेशान रह सकते हैं, लेकिन यह अज्ञात भय कोई छोटा मोटा भय नहीं है। परिवार में सभी धार्मिक कार्य हो सकते हैं, भवन में सुख और वृद्धि हो सकती है और स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की सलाह दी जाती है। मित्रों, आपको बार-बार स्वास्थ्य के प्रति सचेत किया जा रहा है। धार्मिक स्थान की यात्रा पर आपके लिए जाना हो सकता है और मित्रों का सहयोग भी आपको मिलेगा। मन जो है आपका परेशान रहेगा, लेकिन इस मन को शांत कैसे करना है यह आपको ही समय रहते हल ढूंढना है। शैक्षणिक कार्यों में व्यवधान आ सकते हैं, सचेत रहें और कारोबार में आपके सुधार होगा और लाभ के अवसर भी बढ़ेंगे। मित्रों, आत्मविश्वास आपको भरपूर रहेगा, परंतु धैर्यशीलता में कमी आएगी और आवेश के अतिरेक से बचें।
मित्रों का सहयोग आपको मिलेगा। परिवार में सुख शांति रहेगी और बातचीत में संयम रहें। जीवन साथी को स्वास्थ्य विकार हो सकते हैं। शुभ समाचार आपको मिलेंगे और किसी रुके हुए धन की प्राप्ति आपको हो सकती है। उच्च शिक्षा के लिए किसी दूसरे स्थान पर जा सकते हैं तो स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें। भागदौड़ अधिक रहेगी। भाई बहनों के सहयोग से कारोबार की स्थिति में सुधार हो सकता है। और मित्रों, मानसिक अशांति रहेगी और पारिवारिक जीवन कष्टमय रहेगा। स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहें। नौकरी में अफसरों से मतभेद बढ़ सकते हैं और आय में वृद्धि भी होगी। मित्रों, कोई शुभ समाचार मिलने से अंत का समय सुखद व्यतीत होगा। तो वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। और मित्रों, कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। और दैनिक राशि फल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी मित्रों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा।